कर्क राशि वालों, फरवरी 2024 का मासिक राशिफल आपकी राशि के लिए कैसा रहेगा सब क्षेत्रों के लिए? अगर स्वास्थ्य की बात करें, लव रिलेशन की बात कहें, या आपके विद्यार्थियों की बात कहें, दाम्पत्य जीवन के लिए कहें, या भाग्य के साथ की, या करियर या नौकरी, सब क्षेत्रों को जानेंगे विस्तृत रूप से। इस पूरे महीने के ग्रह गोचर की साइकिल को देखते हैं सबसे पहले और जानते हैं कौन सा ग्रह आपके जीवन के किन क्षेत्रों को प्रभावित कर रहा है। चलिए वीडियो को करते हैं प्रारंभ। सबसे पहले ये जो कार्यक्रम है ये आपकी चंद्र राशि पर आधारित है। अगर आपको अपनी चंद्र राशि ज्ञात नहीं तो ज्ञात कर लीजिएगा, और यदि ज्ञात नहीं है तब आप अपनी प्रचलित नाम राशि के आधार पर इसको जान सकते हैं। नमस्कार, मेरा नाम है एस्ट्रो शिवम पंडित। मैं आप सभी के लिए ज्योतिष से संबंधित, आने वाले भविष्य से संबंधित ग्रह गोचर के आधार पर वीडियोस लेकर के आता रहता हूँ। और यदि आप अपनी जन्म कुंडलिका का परामर्श कराना चाहते हैं तो वीडियो में दिखाई दे रहे नंबर से मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मित्रों, जानते हैं ग्रहों की स्थिति। जब वर्ष 2024 का दूसरा महीना यानी फरवरी का महीना प्रारंभ होगा तो कर्क राशि वालों से ग्रहों की स्थिति कुछ इस प्रकार से रहेगी। कर्क राशि से तीसरे भाव पर चंद्रमा और केतु की युति आप देख सकते हैं अपने वीडियो के अंदर, और मंगल, शुक्र और बुध, ये तीनों ग्रह आपके षष्ठम भाव पर रहेंगे। वैसे बुध की स्थिति एक तारीख को ही, फरवरी में एक तारीख को ही सप्तम भाव पर चले जाएगी। सूर्य और बुध आपके सातवें घर के अंदर संचरण करने पहुंच जाएंगे, और इसी के अलावा अष्टम भाव पर रहेंगे शनि महाराज, और नवम भाव पर यानी कि मीन राशि पर राहु की स्थिति रहेगी, और दशम भाव पर यानी कि मेष राशि पर आप देख सकते हैं देवगुरु बृहस्पति विराजमान रहने वाले हैं। तो अब कर्क राशि वालों के लिए अगर बात करें इस महीने स्वास्थ्य के साइकिल की, स्वास्थ्य कैसा दिखाई दे रहा है? कर्क राशि के मालिक कौन है? चंद्रमा। चंद्रमा का हर सवा दो दिन में राशि परिवर्तन हो जाता है, इसलिए महीने के आधे भाग तक आप सर्दी, नज़ला, जुकाम या बुखार आदि से कभी-कभी परेशान हो सकते हैं, यानी आधे भाग में कभी भी, पंद्रह दिन के अंतराल में कभी भी, क्योंकि ये राहु और केतु से प्रभावित होते रहते हैं उसी कारण से। और इसी के अलावा अगर पंचम भाव पर ग्रहों के प्रभाव की बात करें तो राहु महाराज पांचवी दृष्टि से आपकी राशि को देखते हैं, कर्क राशि को। उधर अगर बात करें मंगल की, तो मंगल की भी आठवीं दृष्टि आपकी राशि पर पड़ती है, जिस कारण से डाइजेशन से संबंधित, खान पान से संबंधित, रात्रि काल में नींद से संबंधित और सिर दर्द से संबंधित कुछ दिक्कतें आपको देखने के लिए मिल सकती है हेल्थ इश्यूज को लेकर।
यानी कि पूरी तरह से तो बहुत ज़्यादा ख़राब तो हम नहीं कहेंगे, परंतु हाँ थोड़े बहुत हेल्थ इश्यूज़ इस महीने रह सकते हैं। तो इसलिए आप रात्रि काल में अपना सोने की और उठने की दिनचर्या को बनाएं, सबसे श्रेष्ठ उपाय है आपके लिए। प्रातःकाल सूर्योदय को उगते हुए को जरूर देखें या सूर्य नारायण को अर्घ दें, ये भी आपके लिए उपाय है। स्वास्थ्य संबंधित शरीर में पसलियों में या रीढ़ की हड्डी में दर्द होना या बॉडी के किसी पार्ट पे या जॉइंट्स पेन होना, थोड़ी सी ऐसी समस्याएं देखने के लिए मिल सकते हैं। यानी कि गैस एसिडिक प्रॉब्लम ये जेन्युइन तरीके से थोड़ी सी बन ही जाती है इस महीने। अगर बात करें कि विद्यार्थियों की, तो कर्क राशि के लिए पंचमेश कौन है? मंगल महाराज। और मंगल की स्थिति इस महीने कहाँ है? षष्ठम भाव पर। पंचमेश के मालिक जो की स्थिति जो है वो षष्ठम भाव पर है और पंचम भाव पर राहु की दृष्टि भी है, तो जिस कारण से आपको फोकस करने में थोड़ी समस्या मिल सकती है कर्क राशि वालों को। और यदि ऐसा भी नहीं है कि आप फोकस ना कर पाएँ, अगर मंगल आपके पंचमेश हैं तो आप हनुमान जी की आराधना करें और विद्यावान गुणी अति चातुर राम काज करीबे को आतुर, इस चौपाई का पाठ करें। अपनी पढ़ाई करने से पहले आप 27 बार इस चौपाई का पाठ कर लें और आप पढ़ाई करने बैठ जाएं, आपको अद्भुत परिणाम देखने के लिए मिलेगा। जिन विद्यार्थियों का एग्ज़ाम है, कोई भी महत्वपूर्ण एग्ज़ाम है, तो मंगल की स्थिति जो है वो 5 तारीख के बाद चेंज हो जाएगी। मंगल आ जाएंगे केंद्र भाव पर, तब आपके लिए यानी कि विद्यार्थियों के लिए समय बहुत अच्छा हो जाएगा। और नासे रोग हरे सब पीरा, जपत निरंतर हनुमत वीरा। अगर कोई भी आपको रोग है, चिंता है, व्याधि है, तब आप हनुमान चालीसा की इस चौपाई का पाठ कर सकते हो। आपको फोकस करने में कोई समस्या हो रही तब आप इस चौपाई का पाठ कर सकते हो, ये आपको अद्भुत परिणाम देगी। यानी कि विद्यार्थियों के लिए शुरुआत के कुछ दिन कठिन हो सकते हैं, वहीं अगर आपका एग्ज़ाम है 5 तारीख के बाद तो निश्चित तौर पर कुछ अच्छे परिणाम भी इस महीने देखे जा सकते हैं। तो ज़्यादा चिंतित होने की आपको आवश्यकता नहीं है, क्योंकि राहु भ्रम फैलाते हैं, राहु की दृष्टि है आपके पंचम भाव पर, तो भ्रम में नहीं फंसना है, मेहनत पर ध्यान रखना है, मेहनत पर ही विश्वास करना है। जिस चीज़ में आप बहुत समय से मेहनत कर रहे हो और लास्ट टाइम पर कर्व आने वाला है, कर्व आने से, कर्व का मतलब ये होता है कि उसमें उठान आने वाला है, कहीं ऐसा ना हो कि आप उठान आने से पहले ही वहाँ से स्किप कर जाओ और सब कुछ मेहनत बर्बाद हो जाए। तो इसीलिए उस चीज़ को आप समझो और लगातार उसमें मेहनत करते रहो। इस महीने कुछ ना कुछ अच्छा परिवर्तन दिखाई दे रहा है आपके लिए। वहीं अगर बात करें लव रिलेशन को लेकर के, तो पंचमेश मंगल की स्थिति शुरुआती कुछ समय के बाद में अच्छी हो जाएगी, परंतु अगर शुक्र की बात करें तो शुक्र भी आपके 11 तारीख के बाद सप्तम भाव पर आ जाएंगे तो जो गहरा अटैचमेंट है मंगल और शुक्र की युति होने से ये व्यक्ति को गहरा अटैचमेंट दे देता है बहुत ज़्यादा, और कभी-कभी व्यक्ति अपने दिमाग से ज़्यादा दिल की सोचने लग जाता है, उस कारण से भी उसको परेशानी फेस करनी पड़ती है। तो ज़्यादा भावुकता में नहीं आना है, क्योंकि मंगल शुक्र की जो युति है व्यक्ति को थोड़ा सा कैरेक्टर पर भी उंगली उठवा देती है। हालांकि आपके पंचम भाव पर राहु की दृष्टि है, पंचमेश पर नहीं। तो कुल मिलाकर के लव रिलेशन को लेकर के ठीक ठाक रहेगा, परंतु थोड़ा सा असंतोषजनक माहौल आपके लव रिलेशन को लेकर के दिखाई दे सकता है इस महीने। अगर बात करें आपके दाम्पत्य जीवन की, तो कर्क, सिंह, कन्या, तुला, वृश्चिक, धनु और मकर, शनि महाराज हैं आपके सप्तम भाव के मालिक। इस पूरे महीने में ही शनि महाराज की स्थिति अष्टम भाव पर रहेगी, जो कि दाम्पत्य जीवन के लिए तो ज़्यादा शुभ नहीं कही जा सकती। और वहीं पर जब सप्तम भाव पर मंगल का प्रभाव हो जाता है, यानी कि पाँच तारीख के बाद में तो मंगल आ जाएंगे उस समय सप्तम भाव पर, तब आपको आपके पार्टनर के साथ में नोक झोंक, मतभेद, कहा सुनी, कलह देखने के लिए मिल सकती है। और उसका एक ही उसका रोकने का काम होता है कि आप अपने क्रोध पर नियंत्रण रखें, भावुकता के साथ साथ एग्रेशन पर नियंत्रण रखें, कार्यों को करने से पहले एक बार सोच लें कि जो कार्य कर रहे हैं उसका परिणाम क्या हो सकता है, तब आप किसी भी चीज़ को कहा सुने को करें। क्योंकि सप्तमेश का अष्टम में जाना ये पार्टनर की हेल्थ के लिए ठीक नहीं होता, सप्तम भाव पर मंगल का आ जाना ये हमारे दाम्पत्य जीवन के लिए शुभ नहीं होता। और मंगल के आपकी दृष्टि पर होना, मंगल का जो प्रभाव है आपकी राशि पर होना, ये व्यक्ति को क्रोध से अनियंत्रित क्रोध को उत्पन्न कर देता है। और व्यक्ति काम करने से पहले एक बार भी नहीं सोचता और जब काम कर देता है उसके बाद में पछताता है। तो ये आपको नहीं करना है, मैंने आपको पहले सूचित कर दिया है। मंगल की दृष्टि आपके लिए अशुभ नहीं है। मंगल सप्तम भाव पर जब रहेंगे यानी कि पाँच तारीख के बाद में, तब मंगल की चौथी दृष्टि आपके करियर भाव पर पड़ेगी, आपके लिए बेहद शुभ है। यानी कि आपको करियर के लिए बहुत मेहनत करवाएंगे मंगल महाराज, करियर के लिए बहुत परिश्रमी आपको बनाएंगे। और मंगल की आठवीं दृष्टि पड़ेगी धन भाव पर, यानी धन संबंधित मामलों के लिए भी आप बहुत मेहनत करेंगे और धन प्राप्ति के भी योग बनाएंगे मंगल महाराज। इसी के अलावा अगर भाग्य की बात करें तो कर्क, सिंह, कन्या, तुला, वृश्चिक, धनु, मकर, कुंभ और मीन देवगुरु बृहस्पति हैं आपके भाग्य स्थान के मालिक। और बृहस्पति की स्थिति कहाँ है? आपके दशम भाव पर। तो यहाँ बहुत अच्छा संयोग बनता है, करियर के लिए भाग्य का साथ मिलेगा, भाग्य की उन्नति से आप किसी नौकरी को प्राप्त करने के योग बनते हैं, कोई अच्छी अचीवमेंट हो सकती है, प्रमोशन हो सकता है, आपको बड़े किसी स्टेबिलिटी वाली जो जॉब जो चाहिए थी उसके लिए यदि आप प्रयास करें, थोड़ा लर्निंग पर ध्यान दें, क्योंकि बृहस्पति हैं ज्ञान के प्रति, तो केवल आपने जो सीखा आपको जो स्किल, आपको जो एक्सपीरियंस हुआ और जो भी आपको आता है उसके बेस पर आपको जॉब मिल सकती है। अब आप सोच सकते हैं आपको क्या आता है और आप उसके लिए किस जॉब के लिए, या कई बार आप ऐसे ट्राई करते हैं जॉब जिसमें आपके कोई इच्छा नहीं है, आपने सोचा नहीं है और आप ऐसी जॉब के लिए ट्राई करते हो, तो मैं आपको उस जॉब के लिए तो मना करूँगा, केवल उसी जॉब के लिए आप ट्राई करें जिस पे आप स्किल जानते हो। परंतु थोड़ा सा रुकिए, इस बात को समझिए, भाग्य भाव पर राहु इस समय विद्यमान है और लगभग पूरे ही साल रहेंगे। तो मैं सबको नहीं कहता, कुछ लोगों को कहता हूँ, जब भी राहु का प्रभाव भाग्य स्थान पर होता है तो ये पितृदोष का निर्माण करता है और पितृदोष का सीधा संबंध एक चीज़ से होता है कि एक ही प्रश्न होता है व्यक्तियों का ज़्यादातर का, मैं कोई भी काम करता हूँ उसमें सफलता नहीं मिलती, कार्य लास्ट मोमेंट पे जा कर के अटक जाता है, कार्य की शुरुआत नहीं कर पाता हूँ, संकोच बहुत करता हूँ, हर समय नेगेटिविटी मन में आती रहती है और अगर मैं चाह करके भी प्रयास कर दिया तो पॉजिटिव तो बहुत दूर की बात है, शुरुआत में मुझको बड़ा लॉस हो जाता है और मैं आगे बढ़ ही नहीं पाता हूँ। तो ये जो तमाम तरह के लक्षण मैंने बताए ये पितृदोष के हो जाते हैं। अगर आप शुरुआत से ही इन चीज़ों को फेस करते हो कर्क राशि वालों, क्योंकि आप पर क्या है, शनि के अष्टम में जाने से शनि की ढैया पर ढैया भी चल रही है, तो आपको समझना चाहिए कि राहु और शनि ये दो ग्रह ऐसे हैं जिनका उपाय आपको करना ही करना है। दोनों का उपाय आपको बताऊंगा मैं वीडियो में। तो कुल मिलाकर के भाग्य का साथ मिलेगा जरूर, परंतु राहु के लिए आपको पितृदोष को कम करना पड़ेगा। अगर आपकी कुंडली के अंदर ही राहु उच्च राशि का है, कुंडली के अंदर राहु बहुत अच्छे स्थान पर है, लाभ स्थान पर बैठा हुआ है, तो फिर मैं कह नहीं सकता, फिर कुंडली की स्थिति कुछ और हो जाती है, तो वो देखने के बाद पता लगती है। परंतु राहु नवम भाव के लिए ज़्यादा शुभ नहीं माने जाते, ये बात पक्की होती है। करियर के लिए जैसे कि मैंने कहा बहुत अच्छे हैं, भाग्य के लिए उतना अच्छा नहीं है, करियर के लिए बहुत अच्छा है। व्यापारी वर्ग के लोगों के लिए क्योंकि शनि अष्टम भाव पर है, चैलेंजेस देखने के लिए ज़रूर मिलेंगे, मेहनत ज़्यादा करवाएंगे शनि महाराज, पर एक पराक्रम ज़्यादा दिखाएंगे, परिश्रम ज़्यादा करना पड़ेगा। देखिए अधिकतर लोग वीडियो देख करके बहुत ज़्यादा नेगेटिव हो जाते हैं, नेगेटिव थॉट हो जाते हैं। शनि की स्थिति को भी समझना बहुत आवश्यक होता है। शनि व्यक्ति के जीवन में अगर ना हो और कठिनाई उत्पन्न ना करे तो व्यक्ति को आराम तलबी यानी कि आराम की आदत पड़ जाए, और जो व्यक्ति एक बार आराम की आदत में आ जाता है ना, जब उसके ऊपर संकटों के बादल आते हैं तो फिर वह परेशान हो जाए। इसीलिए जीवन के अंदर साइकिल शनि की साढ़े साती और ढैया के माध्यम से आती है, ताकि आपको जीवन जीने की असली राह सिखा सके कि व्यक्ति के जीवन में केवल सुख ही नहीं होते, दुख भी होते हैं, दोनों ही चीज़ों को फेस करना होता है, और सुख और दुख इसी का नाम होता है ज़िंदगी। तो कुल मिलाकर आप समझ गए होंगे मैं आपको क्या कहना चाहता हूँ। अब बात करते हैं उपाय की। क्या उपाय आपके लिए सर्वश्रेष्ठ रहेगा? राहु सबसे पहले, क्योंकि भाग्य भाव पर राहु का प्रभाव है, तो ये अवरोध पैदा करता है, व्यक्ति को कार्य में अचीवमेंट नहीं दिलवाने देता, प्रयास ही व्यक्ति करता रहता है। प्रयास एक समय ऐसा आता है कि व्यक्ति, क्योंकि आपकी राशि के ऊपर है, आपकी राशि वैसे भी चंद्र राशि पर आधारित है, सुसाइडल अटेम्प्ट पर के बारे में सोचने लग जाता है कि कुछ कर लूँ अपने आप को, आप समझ सकते हो। तो यहाँ पर क्या है कि आठ मुखी रुद्राक्ष मैं कोई ऐसे नहीं कि आपको वैसे ही समझा दिया। आठमुखी रुद्राक्ष बेहद अच्छा होता है राहु के लिए, उसको धारण करें, तो सर्वश्रेष्ठ उपाय राहु का। और उससे बहुत जल्दी आपको अपने नेगेटिव थिंकिंग में, आप खुद सोचिए कि जो व्यक्ति नेगेटिव थॉट्स के अंदर बहुत ज़्यादा है वो अच्छा किसी भी काम को कहाँ कर पाएगा, नहीं कर सकता। तो इसीलिए सबसे पहला आपको काम होता है कि माइंड को क्लियर रखना। माइंड ही अगर क्लियर नहीं है, कुछ भी करते रहो कोई फ़ायदा नहीं है। तो इसलिए आप आठवें रुद्राक्ष को धारण करें। इसी इसी के अलावा शनि महाराज की जब तक आप पढ़ रही है, अभी बहुत समय तक है, मार्च 2024 तक, यानी कि लगभग राहु और शनि दोनों साथ में चलेंगे। तो मैं आपको एक सलाह देना चाहूँगा कि सात मुखी रुद्राक्ष और आठ मुखी रुद्राक्ष, क्योंकि सात करता है शनि को रिप्रेजेंट, आठ करता है राहु को, इन दोनों को कॉम्बिनेशन बना करके आप गले में धारण कर लीजिए, ज़बरदस्त परिणाम है, बहुत अच्छा लाभ है। ये आपको बहुत जल्दी परिवर्तन दिखवा सकता है। गर्दिश के सितारे जब तक चल रहे हैं उसमें भी आपको अच्छा फल ये दिला सकते हैं। रुद्राक्ष महादेव की शक्ति में बहुत विश्वास करता हूँ, उसको आप जरूर फॉलो करें, ये आप उपाय सर्वश्रेष्ठ रहेगा। बाकी शनि महाराज का मंत्र ओम प्राम प्रीम प्रोम शनिश्चराय नमः, राहु का मंत्र ओम रम राहवे नमः बुधवार को या शनिवार को रात्रि काल के समय करें, बहुत अच्छा इसका परिणाम रहेगा। आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी, इसको लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। चैनल पर अगर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर दें। ओम श्री विद्याय नमः।